सुनिए, मेरा नाम रोहन है। क्या आप मुझे बता सकती हैं कि आप computer से कौन कौन सी सेवाएँ प्रदान करती हैं?
हाँ बिल्कुल। मेरा नाम गीता है और जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरे पास इंटरनेट सुविधा युक्त एक computer है, जिसके ज़रिए मैं विभिन्न सेवाएँ जैसे रेल टिकट की बुकिंग, विभिन्न प्रकार की सूचनाएँ जानने में, बिजली व मोबाइल फ़ोन के बिलों का भुगतान, बैंक से लेन देन पैन कार्ड, पासपोर्ट का आवेदन आदि आदि सुविधाएँ प्राप्त करा सकती हूँ।
अच्छा इसका मतलब मेरे गाँव वालों को इन कामों के लिए शहर जाने की ज़रूरत नहीं है?
नहीं, बिल्कुल नहीं। यदि गाँव में इंटरनेट युक्त computer सुविधा उपलब्ध है तो गाँव वालों को इन सुविधाओं को प्राप्त करने हेतु शहर जाने की आवश्यकता नहीं है।
अरे, ये तो बहुत ही अच्छा है। मुझे पूरा विश्वास है कि यह सब जानकर गाँव वाले भी मेरी तरह बहुत प्रसन्न होंगे।
हाँ बिल्कुल। आप इन्हें गाँव वालों को अवश्य बताइए।
सुनिए, मेरा नाम रामप्रसाद है। आप कौन कौन सी Online सेवाएँ प्रदान कर सकती हैं? क्या मेरे शहर गए बगैर आप मेरी बिजली बिल का भुगतान यहीं से करवा सकती हैं? मुझे यात्रा करने में बड़ी तकलीफ़ होती है।
हाँ बिल्कुल। आप इतनी दूर गए बगैर अपना बिजली का बिल भुगतान यहीं से कर सकते हैं।
ऐसा है तो ये मेरे लिए बहुत ही सुविधाजनक होगा। क्या आप computer के ज़रिए फ़सल के बाजारू भाव भी बता सकती हैं?
हाँ बिल्कुल। मैं computer पर इंटरनेट के ज़रिए वर्तमान में फ़सल के भाव भी बता सकती हूँ।
यह तो आश्चर्यजनक है कि हम ये सारी सुविधाएँ गाँव में भी प्राप्त कर सकते हैं।
हाँ इंटरनेट के ज़रिए ये सभी सुविधाएँ आप अपने गाँव में ही प्राप्त कर सकते हैं।
मैंने सुना है कि आजकल इंटरनेट की सुविधा मोबाइल फ़ोन पर भी उपलब्ध है। क्या यह सत्य है?
हाँ रोहन, न केवल मोबाइल फ़ोन बल्कि आजकल लोग स्मार्टफ़ोन अथवा टैबलेट पर भी इंटरनेट कनेक्शन का उपयोग बहुत सारे कामों के लिए करते हैं।
यह सब सुनने में बहुत रुचिकर लगता है। क्या आप मुझे computer, स्मार्टफ़ोन और टैबलेट के बारे में सिखा सकती हैं?
बिल्कुल रोहन, कृपया बैठ जाइए। मैं आपको computer, स्मार्टफ़ोन और टैबलेट के बारे में और अधिक बताती हूँ। बाकी आप लोग भी बैठ जाइए, जिससे मैं आप सभी को डिजिटल यंत्रों के बारे में और अधिक बता सकूँ। सबसे पहले हम यह सीखते हैं कि Computer kya hai. Computer एक इलेक्ट्रॉनिक यंत्र है जिसका उपयोग आंकड़ों व सूचनाओं के संकलन व प्रसंस्करण के लिए किया जाता है।
हम Computer से क्या क्या कर सकते हैं?
Computer के ज़रिए मीलों दूर रहने वाले परिवार के सदस्यों व मित्रों से जुड़ा जा सकता है। रेल टिकट बुक कराए जा सकते हैं, बैंक खाते में लेन देन किया जा सकता है, सूचनाएँ एकत्रित की जा सकती हैं, खेल खेले जा सकते हैं, गाने सुने जा सकते हैं और सिनेमा, पिक्चर देखी जा सकती है। अब हम Computer व उसके विभिन्न हिस्सों के बारे में सीखते हैं।
A computer is divided into two parts, hardware and software. The computer and all the equipment connected to it are called hardware. Software is the set of instructions that the computer follows in performing a task.
आपका मतलब है कि स्क्रीन पर दिखने वाले सभी आइकन्स सॉफ्टवेयर होते हैं।
हाँ रोहन, सॉफ्टवेयर Computer में प्रोग्राम होते हैं जिनसे हम भांति भांति के काम करते हैं। अब हमें विभिन्न उपकरणों के विषय में जानना चाहिए जिनसे Computer बनता है। Computer के तीन अंग होते हैं। पहला इनपुट डिवाइस, दूसरा प्रोसेसिंग डिवाइस, तीसरा आउटपुट डिवाइस। जैसे एक ट्रैक्टर को चलने के लिए डीजल अथवा पेट्रोल की आवश्यकता होती है, ठीक उसी तरह Computer में डाटा भरने, निर्देश अथवा सूचनाएँ संकलित कर विभिन्न कार्य करने के लिए उपकरणों की आवश्यकता होती है।
Devices which are used to insert data, instructions or information into a computer are called input devices.
इन चित्रों को देखो, ये कुछ इनपुट डिवाइसें हैं जिनका प्रयोग Computer में होता है। ये इनपुट डिवाइस निम्न हैं: pen drive, mouse, keyboard, CD, microphone, keyboard और माउस प्राथमिक इनपुट डिवाइसें हैं।
यह बिल्कुल टाइपराइटर के कीबोर्ड की तरह दिखता है। हाँ, इसमें कुछ अतिरिक्त बटन अवश्य है।
सामान्य कीबोर्ड के बटनों के साथ इसमें कुछ अंक एवं विशेष बटन अवश्य होते हैं।
क्या आप मुझे बताएँगी कि इन विशेष बटनों का प्रयोग किस लिए किया जाता है?
अंक बटनों की सहायता से कैलकुलेटर की भांति Computer में अंक भरे जाते हैं। नेविगेशनल बटन मार्गदर्शक बटन होते हैं जो मॉनिटर पर पेज देखने में सहायक होते हैं। प्रोग्राम में पेज अप बटन विषय के दिखने वाले भाग और कर्सर को स्क्रीन पर आगे बढ़ाता है। प्रोग्राम में पेज डाउन बटन विषय के दिखने वाले भाग और कर्सर को स्क्रीन पर पीछे करता है। प्रोग्राम में होम बटन कर्सर को विषय के आरंभ में ले जाता है। प्रोग्राम में एंड बटन कर्सर को विषय के अंतिम लाइन में ले जाता है। प्रोग्राम में ये तीनों बटन संपादन बटन कहे जाते हैं, जो Computer में पठनीय विषय में संशोधन करने में सहायक होते हैं। ज्यादातर लेख संपादन प्रोग्रामों इंसर्ट बटन का प्रयोग किसी लेख में शब्दों को भरने और लिखावट पर शब्दों के पुनर्लेखन में होता है।
डिलीट बटन लेख संपादन प्रोग्रामों में एक एक कर अक्षर दाईं ओर मिटाता है। बैकस्पेस बटन लेख संपादन प्रोग्रामों में एक एक कर अक्षर बाईं ओर मिटाता है।
ये चार बटन किस काम के लिए प्रयोग किए जाते हैं?
ये चारों बटन दिशा निर्देशक बटन कहलाते हैं। ज्यादातर लेख संपादन प्रोग्रामों में ऊपर की तरफ तीर के निशान वाला बटन कर्सर को स्क्रीन पर ऊपर की ओर ले जाता है। ज्यादातर लेख संपादन प्रोग्रामों में नीचे की तरफ तीर के निशान वाला बटन कर्सर को स्क्रीन पर नीचे की ओर ले जाता है। ज्यादातर लेख संपादन प्रोग्रामों में बाएं की तरफ तीर के निशान वाला बटन कर्सर को स्क्रीन पर बाएं की ओर ले जाता है। ज्यादातर लेख संपादन प्रोग्रामों में दाएं की तरफ तीर के निशान वाला बटन कर्सर को स्क्रीन पर दाएं की ओर ले जाता है। क्या तुम F1 से F12 तक के बटनों को देख रहे हो? यह बटन फंक्शन बटन कहलाते हैं। यह बटन Computer पर सक्रिय प्रोग्राम के अनुसार निर्दिष्ट किए गए विशेष कार्य को निष्पादित करते हैं। ज्यादातर प्रोग्रामों में एस्केप बटन चल रही प्रक्रिया समाप्त कर देता है। कंट्रोल और अल्टरनेट बटन क्रिया परिवर्तन बटन है, जो ज्यादातर प्रोग्रामों में विशिष्ट कार्य और माउस की क्रिया को या तो परिवर्तित कर देते हैं या तो बढ़ा देते हैं। विंडो बटन विंडोज के स्टार्ट मेनू को सक्रिय कर देता है। यह बिल्कुल वैसे ही होता है जैसे कि टास्क बार के स्टार्ट बटन पर क्लिक करने से होता है। अब तक हमने कीबोर्ड के विभिन्न बटनों के बारे में सीखा। अब हम माउस के बारे में सीखते हैं। माउस एक दिखाने, निर्देशन करने वाला यंत्र है, जिसका प्रयोग Computer स्क्रीन पर दिखने वाले विषय, आइकन्स को इंगित कर उनसे परस्पर संबंध बनाने में होता है। आप देखेंगे कि जैसे ही माउस चलाया जाता है, वैसे ही माउस चलाए जाने की दिशा में एक छोटा तीर स्क्रीन पर चलता है। इस तीर को पॉइंटर कहते हैं। पॉइंटर की सहायता से Computer को प्रक्रिया के लिए डाटा व निर्देश उपलब्ध कराए जा सकते हैं। माउस पर दो बटन भी होते हैं, बायां बटन और दायां बटन। माउस के दोनों बटनों के बीच में एक घूमने वाला चक्का भी होता है, जिसकी मदद से प्रलेख या डॉक्यूमेंट और वेब पेज पर आसानी से चला जा सकता है। ये माउस द्वारा किए जा सकने वाले कुछ कार्य हैं। माउस के बाएं बटन को एक बार दबाकर स्क्रीन पर किसी प्रोग्राम को चुना जा सकता है। माउस के बाएं बटन को लगातार दो बार बिना किसी अंतराल के दबाकर क्लिक कर किसी प्रोग्राम के अंदर प्रवेश किया जा सकता है।
माउस के दाएँ बटन को दबाए जाने पर इंडेक्स मेनू खुलेगा। घूमने वाला चक्का स्क्रीन पर पेज को ऊपर नीचे खिसकाने में हमारी सहायता करता है। जिस तरह दानों से भूसी निकालने या गेहूँ को पीसने में ग्राइंडिंग मिल एक प्रोसेसिंग मशीन की तरह काम करती है, उसी तरह computer में वह यंत्र जो डाटा संग्रहण और संरक्षण को नियंत्रित करते हैं, वह प्रोसेसिंग डिवाइस कहलाते हैं। Computer प्रोसेसर या सीपीयू प्रोसेस की जाती है, फिर computer की मेमोरी या आरएएम में संरक्षित की जाती है। जिस तरह दानों से भूसी निकालने या गेहूँ को पीसने में ग्राइंडिंग मिल एक प्रोसेसिंग मशीन की तरह काम करती है, जिस तरह अनाज और भूसे को अलग अलग करने वाला थ्रेशर एक आउटपुट मशीन है, उसी तरह computer के साथ परिणाम को दिखाने के लिए जो यंत्र प्रयोग में लाए जाते हैं, उन्हें आउटपुट यंत्र कहते हैं। मॉनिटर एक बहुत ही सामान्य आउटपुट यंत्र है। मॉनिटर स्क्रीन है जिसका प्रयोग आउटपुट जैसे शब्दों, अंकों व चित्रों को देखने में होता है। मॉनिटर दो तरह के होते हैं, कैथोड रे ट्यूब और flat panel display. Printer computer से प्रसंस्कृत डाटा लेता है जिसे सॉफ्ट कॉपी कहते हैं और उसे छापकर निकालता है जिसे हार्ड कॉपी कहते हैं। Computer पर दिखने वाले किसी चित्र या लेख को सॉफ्ट कॉपी कहते हैं तथा उसी के छपे हुए को हार्ड कॉपी कहते हैं। प्रिंटर तीन तरह के होते हैं, इंकजेट प्रिंटर, लेजर प्रिंटर और डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। स्पीकर एक आउटपुट यंत्र जिसके द्वारा हम आवाज़ सुनते हैं। स्पीकर के बिना हम गाने अथवा आवाज़, विषयों आदि को सुन नहीं सकते। हेडफोन Computer से आवाज़ आउटपुट देता है। ये स्पीकर की तरह होते हैं, किंतु इन्हें कानों पर पहना जाता है, इसलिए एक समय में केवल एक ही व्यक्ति आउटपुट सुन सकता है। प्रोजेक्टर एक आउटपुट यंत्र है जिससे किसी लेख या चित्र को समतल स्क्रीन पर दिखाया जाता है। अधिकतर प्रोजेक्टर का प्रयोग सम्मेलनों में या प्रस्तुतिकरण में होता है, जिसके द्वारा प्रदर्शित होने वाले कई लोग एक साथ देख सकते हैं। अब तक हमने कई तरह की इनपुट, प्रोसेसिंग व आउटपुट डिवाइसों के बारे में जाना है। अब हम लोग मजेदार गतिविधि में भाग। प्रत्येक प्रश्न के लिए सही विकल्प चुनें। सही है, अच्छा प्रयास। सही है, अच्छा प्रयास।
सही है, अच्छा प्रयास। सही है, अच्छा प्रयास।
दीदी, computer सारा डाटा कहाँ संचित करता है?
जिस तरह तुम्हारा दिमाग बहुत सी आवश्यक चीजों को याद रखने में तुम्हारी मदद करता है, उसी तरह computer डाटा संचित करता है, जिसे computer मेमोरी कहते हैं। Computer की मेमोरी दो तरह की होती है, प्राथमिक अथवा मुख्य मेमोरी और द्वितीयक मेमोरी। मुख्य प्राथमिक मेमोरी बहुत तेज है, इसे रैम कहते हैं। इसका अर्थ रैंडम एक्सेस मेमोरी अथवा रैम होता है। Computer की गति रैम पर निर्भर करती है। डाटा और निर्देश मुख्य मेमोरी में संचित रहते हैं, जहां से ये प्रोसेस कर रिजल्ट प्राप्त करने के लिए सीपीयू में पुनः प्राप्त किए जा सकते हैं। रैम वह मेमोरी होती है जहां सारे प्रोग्राम संचित किए जाते हैं। Computer की गति रैम पर निर्भर होती है। कैश मेमोरी वह मेमोरी है जो रैम का अंग होती है और प्रोसेसर के बहुत पास होती है। इसका प्रयोग प्रोसेसिंग गति को सुधारने में किया जाता है। प्राथमिक मेमोरी सीमित होती है, इसलिए असीमित डाटा को सुरक्षित करने के लिए द्वितीयक मेमोरी का प्रयोग करते हैं। चूंकि computer द्वितीयक मेमोरी पर सुरक्षित डाटा को सीधे प्रोसेस नहीं कर सकता, अतः प्रोसेस करने के लिए पहले रैम पर उसकी नकल तैयार की जाती है। ये कुछ डिवाइस हैं जो द्वितीयक मेमोरी की तरह कार्य करती हैं। पेन ड्राइव, हार्ड डिस्क और डीवीडी।
तो एक computer डाटा को अपनी मेमोरी में कैसे सुरक्षित करता है?
Computer सभी सूचनाएं केवल दो अंकों जीरो और एक में संचित करता है। एक अकेली बाइनरी डिजिट अर्थात एक अथवा एक जीरो को बिट कहते हैं। आठ बिट्स के ग्रुप को एक बाइट कहते हैं। इस सारणी को देखो, इसमें बिट्स और बाइट्स के बीच के संबंध को दिखाता है। निर्देश जो कार्य पूरा करने और हार्डवेयर को नियंत्रित करने के लिए प्रयोग किए जाते हैं, सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। सॉफ्टवेयर प्रोग्राम्स निर्देशों का योजनाबद्ध क्रमवार समूह है जो computer को निर्देशित करते हैं कि क्या करना है और कैसे करना है। सॉफ्टवेयर दो प्रकार के होते हैं, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और सिस्टम सॉफ्टवेयर। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वो प्रोग्राम होते हैं जो उपयोगकर्ता को computer में विशिष्ट कार्य को पूरा करने में मदद करते हैं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड और Open Office Draw application software के उदाहरण हैं, जो प्रोग्राम computer हार्डवेयर से सीधे जुड़े होते हैं। सिस्टम सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। Computer चलाने के लिए आपको एक ऑपरेटिंग सिस्टम की आवश्यकता होती है, जो एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। हमारे आगे बढ़ने से पहले इस एक्टिविटी में भाग लेते हैं। प्रत्येक प्रश्न के लिए सही विकल्प चुनें।
सही है, अच्छा प्रयास। सही है, अच्छा प्रयास।
गीता, ये सब रुचिकर है। मैंने पहले कभी भी computer नहीं चलाया है। क्या तुम मुझे बता सकती हो कि computer कैसे स्थापित किया जाता है और कैसे चलाया जाता है?
अवश्य चाचा, मैं सब कुछ समझा दूँगी। सबसे पहले मैं आपको computer के विभिन्न अंगों से परिचित कराती हूँ। यह मॉनिटर है। यह टेलीविज़न की तरह है और इसकी स्क्रीन पर आउटपुट देखा जाता है। यह सिस्टम बॉक्स है। इसमें सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट अर्थात सीपीयू होता है। यह सीपीयू ही computer का मुख्य दिमाग होता है। यह कीबोर्ड और माउस हैं। यह दोनों इनपुट डिवाइस हैं, जिसके द्वारा computer में डाटा भरा जाता है। Computer को जोड़ने के लिए सबसे पहले उसे मेज पर रखिए। तब सिस्टम बॉक्स के बगल में मॉनिटर रखिए। सिस्टम बॉक्स के पीछे का भाग देखिए। इसमें विभिन्न डिवाइसें जोड़ने के लिए खांचे बने हैं, जिन्हें पोर्ट कहते हैं। अब इस तरह से मॉनिटर सिस्टम से जोड़ा जाता है। सिस्टम बॉक्स वीडियो पोर्ट को वीजीए पोर्ट कहते हैं। इससे मॉनिटर को जोड़ने वाले तार को वीजीए केबल कहते हैं। वीजीए केबल के एक सिरे को सिस्टम के वीजीए पोर्ट से तथा दूसरे को मॉनिटर से जोड़ा जाता है। कीबोर्ड दो प्रकार के कनेक्टर वाले होते हैं, पीएस टू कनेक्टर अथवा यूएसबी कनेक्टर। कीबोर्ड को कनेक्ट करने के लिए उसके कनेक्टर को सिस्टम के उपयुक्त पोर्ट में जोड़ा जाता है। माउस तीन प्रकार के कनेक्टर वाले होते हैं, PS two connector, USB connector अथवा सीरियल कनेक्टर। माउस को कनेक्ट करने के लिए उसके कनेक्टर को सिस्टम के उपयुक्त पोर्ट में जोड़ा जाता है। उसी तरह यदि आप प्रिंटर को जोड़ना चाहते हैं तो उसके कनेक्टर जो इन दो में से किसी एक प्रकार का हो सकता है, समानांतर पोर्ट अथवा यूएसबी पोर्ट को सिस्टम के उपयुक्त पोर्ट में जोड़ दें।
अब हम computer को बिजली के मेन बोर्ड से कैसे जोड़ सकते हैं?
Computer दो बिजली सप्लाई के तारों के साथ आता है। एक बिजली सप्लाई तार को सिस्टम यूनिट के बिजली सप्लाई प्लग में तथा दूसरे तार को मॉनिटर के पोर्ट से प्लग करें। उसके बाद दोनों तारों को बिजली के पोर्ट से या यूपीएस से जोड़ें।
क्या आप हमें दिखा सकती हैं कि computer को कैसे जोड़ते हैं?
बिल्कुल, Computer चालू करने के लिए निम्न कार्यवाहियों का अनुसरण करें। पहले सिस्टम यूनिट व मॉनिटर दोनों की बिजली सप्लाई चालू करें। तब सिस्टम यूनिट का पावर बटन दबाकर उसे चालू करें व मॉनिटर का पावर बटन दबाकर उसे चालू करें। अब कुछ क्षण इंतज़ार करें और देखें कि मॉनिटर पर डिस्प्ले आने लगा है। इसे बूट स्क्रीन कहते हैं। धीरे धीरे सभी सॉफ्टवेयर लोड हो जाएँ तो Computer प्रयोग के लिए तैयार है।
धन्यवाद गीता। पहली बार न केवल Computer को देखा है, बल्कि उसे चालू करना भी सीखा है।
हाँ, Computer के विषय में यह सब बताने के लिए धन्यवाद दीदी। अब क्या आप हमें मोबाइल फोन व टैबलेट के बारे में भी बता देंगी?
बिल्कुल रोहन, मैं तुम्हें सिखाऊँगी कि मोबाइल फ़ोन व टैबलेट कैसे चलाते हैं।
हाँ, मैं भी इन चीज़ों के बारे में सीखना चाहता हूँ।
हम्म, पहले हम मोबाइल फ़ोन व टैबलेट के विभिन्न अंगों, कार्यों व उपयोगों के बारे में जानते हैं। जैसे आप जानते हैं कि बेसिक मोबाइल फ़ोन एक ऐसा यंत्र है जिससे आप कॉल कर सकते हैं, कॉल प्राप्त कर सकते हैं व मैसेज लिखकर भेज सकते हैं व प्राप्त कर सकते हैं। आधुनिक मोबाइल फोनों में कई तरह की विशेषताएँ होती हैं, जैसा कि इंटरनेट, खेल, कैमरा, वीडियो गेम और मार्ग निर्देशन प्रणाली। यह फोन स्मार्टफ़ोन कहलाते हैं। कुछ मोबाइल फोनों में दो दो सिम कार्ड एक साथ ही फिट हो जाते हैं। इन्हें डुअल सिम फ़ोन कहते हैं। फ़ोन के विभिन्न अंगों को देखें।
गीता, क्या तुम मुझे दिखा सकती हो कि फ़ोन में सिम व बैटरी कैसे डालते हैं?
बिल्कुल, बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरण करें। पहला, फ़ोन को स्विच ऑफ़ कर दें और पीछे का कवर निकाल दें। उसके बाद फ़ोन की बैटरी निकाल दें। तब सिम खांचे में सिम डाल दें। अंत में बैटरी व कवर पुनः लगा दें और फ़ोन को चालू करें।
धन्यवाद गीता, मुझे फ़ोन की बैटरी चार्ज करने में भी समस्या होती है।
चिंता न करें, बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरण करें। पहला, चार्जर को दीवार पर बिजली के बोर्ड में लगाएँ। तब चार्जर को फ़ोन में लगाएँ। कुछ समय बाद जब मोबाइल बैटरी फुल दिखाए तो पहले चार्जर को फ़ोन से निकालें, फिर दीवार से निकालें। मैं आपको सिखाती हूँ कि फ़ोन के बटनों को लॉक व अनलॉक कैसे किया जाता है।
हमें बटनों को लॉक क्यों करना चाहिए?
चाचा, जब आप लंबे समय तक फ़ोन का प्रयोग न कर रहे हों तो उसे लॉक करके रखना अच्छा होता है। इसकी यह प्रक्रिया है। फ़ोन लॉक करने के सिलेक्ट मेन्यू पर जाइए और स्टार बटन दबाइए।
अब ये लॉक कैसे खुलेगा?
इसे खोलने के लिए फ़ोन का अनलॉक बटन दबाइए और तब स्टार बटन दबाइए।
मेरे पास ये नया मोबाइल है और मुझे यह तक नहीं पता है कि इसकी विशेषताएँ कैसे देखें।
आप अपने मोबाइल की विशेषताएँ देखने के लिए पहले मेनू आइकन छुएँ या मेनू बटन दबाएँ, जिससे फोन के सारे फीचर दिखाई पड़ने लगेंगे और पीछे जाने के लिए पीछे आइकॉन को छुएँ या बटन को दबाएँ। पुनः आरंभ में जाने के लिए होम आइकन को छुएँ या बटन को दबाएँ। बेसिक फोन अथवा टच स्क्रीन फोन रिंगटोन घंटी बदलने के लिए निम्न प्रक्रिया अपनाएँ। बेसिक फोन के लिए पहले मेनू चुनें, फिर सेटिंग, तब टोन चुनें और फिर खिसक कर रिंगटोन पर जाएँ। तब गैलरी खोलने के लिए खिसक कर गैलरी पर जाएँ, जहाँ पर कई रिंगटोनों की सूची दिखाई देगी। अब आप अपनी इच्छा अनुसार टोन का चयन कर सकते हैं। टच स्क्रीन फोन रिंगटोन बदलने की प्रक्रिया। पहला, होम आइकन को छुएँ, फिर मेनू आइकन को छुएँ, फिर पर्सनलाइजेशन सेटिंग्स आइकन को छुएँ, फिर सेटिंग आइकन को छुएँ, फिर प्रोफाइल सेटिंग आइकन को छुएँ, तब रिंगटोन या नोटिफिकेशन रिंगटोन आइकन को छुएँ, तब रिंगटोन की सूची में खिसक कर अपनी इच्छानुसार रिंगटोन चुनें, तब ठीक ओके आइकन को छुएँ।
मैं अपने फोन में अलार्म सेट करना चाहता हूँ। क्या सुबह जल्दी अलार्म सेट करने में आप मेरी मदद कर सकती हैं?
निम्न प्रक्रिया से आप स्वयं कर सकते हैं। बेसिक फोन के लिए पहले मेनू में अनुपयोग चुनें, फिर अलार्म घड़ी, उसके पश्चात अलार्म का समय सेट करके सेव चुनें, फिर खिसक कर रिंगटोन पर जाएँ। यदि आप अलार्म को दोहराना चाहते हैं तो चयन के विकल्प में जा दोहराना, फिर दिनों का चयन कर संपन्न चुनें। टच स्क्रीन फोन में निम्न प्रक्रिया अपनाएँ। पहले मेनू को छुएँ, तब घड़ी को छुएँ, तब अलार्म को छुएँ, अलार्म का समय सेट करके सेव चुनें।
दीदी, क्या आप हमें टैबलेट के बारे में बता सकती हैं?
हाँ जरूर, मैं अभी बताने ही वाली थी। टैबलेट एक कॉम्पैक्ट डिवाइस है जो एक स्मार्टफोन अथवा एक लैपटॉप अथवा computer की तरह है। आजकल टैबलेट अपने सुविधाजनक आकार और फीचर के सरल उपयोग के कारण बहुत लोकप्रिय हो गए हैं। इनका उपयोग हम इंटरनेट पर ब्राउजर, मेल चेक करना, डाउनलोड और किताबें पढ़ने, गेम खेलने, वीडियो देखने के अलावा संगठक के रूप में किया जा सकता है। टैबलेट विभिन्न प्रकार के होते हैं। यहाँ पर कुछ हैं। बुकलेट टैबलेट पीसी का सबसे सरलतम रूप है, जो किताब की तरह दिखता है। इस डिवाइस के दोनों तरफ डिस्प्ले होता है और इसकी कार्यप्रणाली दोनों तरफ छूने से कार्य करती है। यह हस्तलेख को पहचानने वाला सॉफ्टवेयर होता है, जो तुम्हें स्क्रीन पर वैसे ही लिखने की अनुमति देता है जैसे कि आप पेपर पर लिख सकते हैं।
स्लेट सबसे साधारण और सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला टैबलेट पीसी है, जो अधिकतर मनोरंजन के लिए, फ़िल्म देखने के लिए, इंटरनेट चलाने के लिए, वीडियो देखने, वीडियो कॉल करने और दोस्तों के साथ चैट करने के लिए प्रयोग किया जाता है। कन्वर्टिबल टैबलेट लगभग पारंपरिक लैपटॉपों की तरह के ही होते हैं। इसमें बस एक बड़ा फ़र्क यह होता है कि इनसे टच स्क्रीन डिस्प्ले होता है, जिसे 180 डिग्री तक घुमाया भी जा सकता है। हाइब्रिड टैबलेट में स्लेट और कन्वर्टिबल टैबलेट दोनों की सबसे अच्छी विशेषताएँ सम्मिलित होती हैं। हाइब्रिड टैबलेट अलग हो सकने वाले कीबोर्ड के साथ आते हैं, जो कि दिए गए स्लॉट के ज़रिए स्लेट पीसी में जोड़कर टैबलेट पीसी में बदले जा सकते हैं। एक रग्ड टैबलेट उन उपयोगकर्ताओं के लिए अच्छा है जो कठिन वातावरण परिस्थितियों में कार्य करते हैं। इनके अंदर की हार्ड ड्राइव झटकों को सहन करने वाली और इनका सुरक्षात्मक कवच इन्हें काफ़ी टिकाऊ बनाता है। यह एक बात आपके लिए ध्यान में रखना अति आवश्यक है कि प्रथम बार इनका उपयोग करने से पूर्व इनकी बैटरी को कम से कम 6 से 7 घंटे चार्ज करना चाहिए, जब तक कि बैटरी पूर्ण रूप से चार्ज न हो जाए।
हम बैटरी कैसे चार्ज करते हैं?
इन चरणों का अनुसरण करो। पहला, केबल को चार्जिंग हेड में लगाएँ और प्लग को स्टैंडर्ड एसी पावर में लगा दें। डिवाइस अपने आप चार्ज होने लगती है। डिवाइस के पूरा चार्ज होने के बाद चार्जर को प्लग से हटा देना चाहिए। डिवाइस में ऊर्जा संरक्षण हेतु पावर सेव बटन को दबाकर स्क्रीन को बंद किया जा सकता है। स्क्रीन को पुनः चालू करने के लिए यह प्रक्रिया दोबारा करें।
डिवाइस को बंद करने का सही तरीका क्या है?
जब आपको डिवाइस बंद करनी हो तो निम्न चरणों का अनुसरण करें। पहले पावर बटन को कुछ क्षण के लिए दबा कर रखें। तब टैबलेट को बंद करने के लिए मेनू खुलने पर दिखाई देगा। तब पावर ऑफ़ पर टच कर डिवाइस को बंद करें। एक टैबलेट की home screen application function menu के लिए स्टार्टिंग पॉइंट है। आप अपनी होम स्क्रीन को एप्लीकेशन आइकन्स शॉर्टकट फोल्डर को जोड़ करके कस्टमाइज कर सकते हैं। अतिरिक्त डिस्प्ले स्क्रीन के लिए स्क्रीन को दाएँ अथवा बाएँ खिसकाएँ। तो तुमने सीखा कि कैसे लैपटॉप, computer, मोबाइल फ़ोन और टैबलेट को इस्तेमाल करते हैं। अब हम इस प्रक्रिया में भाग लेते हैं। प्रत्येक प्रश्न के लिए सही विकल्प चुनें। सही है, अच्छा प्रयास। सही है, अच्छा प्रयास। सही है, अच्छा प्रयास। सही है, अच्छा प्रयास।